अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम एक नया हर्फ सीखने वाले हैं। ये बहुत आसान सा हर्फ है। चलो शुरू करते हैं। स्क्रीन पर नज़र आने वाले इस हर्फ को देखो। गौर से देखो कि ये किस तरह नज़र आता है। ये हर्फ है रे। ये रे की शक्ल है। और प्यारे बच्चों, इसकी आवाज़ होती है र र। अब कुछ मिसालों के ज़रिए इसकी शक्ल और आवाज़ को समझने की कोशिश करते हैं। स्क्रीन पर नज़र आने वाली इस तस्वीर को देखो। ये है रस्सी। इसके साथ लिखा हुआ है लफ्ज़ रस्सी। रस्सी की पहली आवाज़ है र। र की आवाज़ के लिए हर्फ इस्तेमाल हुआ है रे। ये है रे और इसकी आवाज़ है र र। अब इस तस्वीर को देखो। ये है रोटी। इसके साथ लिखा हुआ है लफ्ज़ रोटी। रोटी की पहली आवाज़ है र। र की आवाज़ के लिए हर्फ इस्तेमाल हुआ है रे। ये है रे और इसकी आवाज़ है र र। इस तस्वीर को देखो। ये है रुमाल। इसके साथ लिखा हुआ है लफ्ज़ रुमाल। रुमाल की पहली आवाज़ है र और र की आवाज़ के लिए हर्फ इस्तेमाल हुआ है रे। ये है रे और इसकी आवाज़ है र। अब कुछ और अल्फाज की मदद से हर्फ रे की शक्ल और आवाज़ को पहचानने की कोशिश करते हैं। ये है रस। रस की पहली आवाज़ है र। र की आवाज़ के लिए हर्फ इस्तेमाल हुआ है रे।
ये है रबर। रबर की पहली आवाज़ है र। र की आवाज़ के लिए हर्फ इस्तेमाल हुआ है रे। ये है रकम। रकम की पहली आवाज़ है र। र की आवाज़ के लिए हर्फ इस्तेमाल हुआ है रे। ये है रज़ाई। रज़ाई की पहली आवाज़ है र। र की आवाज़ के लिए हर्फ इस्तेमाल हुआ है रे। प्यारे बच्चों, इस तरह हमने देखा कि ये हर्फ है रे और इसकी आवाज़ है र। र।